Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मुफ़्त में मिल सके। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम Lactunet Solution का फुल रिव्यू करेंगे। हम इसके यूज़, डोज, साइड इफ़ेक्ट तीनों चीज़ों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं बिना टाइम गवाए। जैसे कि सामने आपको ये छोटा सा कागज़ का कार्टन दिख रहा है जिसमें Lactunet Solution यानी कि सिरप है और ये 100 ml का बॉटल आता है जिसकी प्राइस मात्र आपको एक सौ पाँच रुपये में पड़ेगा। और कंपनी की बात किया जाए तो देखिए Burnet pharmaceuticals private limited company का है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। और कंपोजिशन पर नज़र डाला जाए तो देखिए इसमें एच फाइव पंद्रह एम एल कंटेंट्स दिया हुआ है, Lactulose 10 ग्राम इसमें दिया हुआ है। और ये बहुत ही अच्छा यह सिरप है कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्जियत की समस्या के लिए। तो तो चलिए इसकी यूज़ के बारे में जानते हैं डिटेल में। देखिए ये एक लैट्रिन ढीली करने के लिए ये सिरप है। बहुत से लोगों की लैट्रिन जो है बिल्कुल कड़क होती है यानी कि कड़ी होती है, जिसकी वजह से उन्हें लैट्रिन करते समय बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होता है। कभी-कभी लैट्रिन इतनी कड़ी होती है कि वो जब लैट्रिन करते हैं तो ब्लड वगैरह भी आने लगता है और उसी से पाइल्स वगैरह की शिकायत होती है। कड़ी लैट्रिन की वजह से ही शिकायत होने लगती है। जो गुदा भाग होता है वो छिल जाता है और जिसकी वजह से उसमें घाव आने की वजह से ब्लड आने लगता है, यानी कि पाइल्स का शिकार हो जाते हैं लोग। तो इसलिए लैट्रिन जो ढीली होना बहुत ही ज़रूरी है एक नॉर्मल इंसान का। तो ये जो Lactunet जो सिरप है ये लैट्रिन को बिल्कुल ढीला करता है और मुलायम बनाता है। और जब हम लैट्रिन यानी कि Toilet जाते हैं तो ईज़िली जो हमारा पेट है फ्रेश हो जाता है यानी कि क्लियर हो जाता है। और देखिए लैट्रिन जब आप आ, आपका लैट्रिन करते हैं और पेट क्लियर हो जाता है तो आपका पेट भी हल्का लगता है, जिसकी वजह से आपको खाने पीने में भी मन लगता है और वो जो कुछ भी खाते पीते हैं वो अच्छी तरह से पच जाता है और आपके वो बॉडी में लगने लगता है। बट कभी-कभी कुछ लोगों की आ, ये समस्या रहती है कि उनका जो Toilet है बिल्कुल कड़ा होता है। जैसे मैं कड़ा होने की वजह से उनके जो मतलब पेट में लैट्रिन जो होती है वो अच्छी तरह से बाहर नहीं निकल पाती, जिसकी वजह से वो कुछ अच्छी अच्छी तरह से खा पी नहीं पाते, जिसकी वजह से उनके पेट में गैस, पेट का भारीपन होना या पेट में दर्द या उल्टी की तरह आना या गैस बनना या पेट में जलन, तो इस तरह की सारी समस्याएँ होती रहती हैं। तो वहीं पे ये Lactunet जो सिरप है, सस्पेंस सोल्यूशन है, ये बिल्कुल लैट्रिन को ढीला कर देता है। और डोज़ के बारे में जानेंगे, इसका जो डोज़ है आ, एडल्ट में टेन एम एल दिन भर में दो बार लेना है, खाना खाने के बाद लेना है। और बच्चों में देना चाह रहे हैं तो इसे फाइव एम एल दिन भर में दो बार दे सकते हैं। और इसके देने से जो लैट्रिन बिल्कुल कड़ी हो गई है, बिल्कुल समझ लीजिए कि आंतों में लैट्रिन जो सूख गई है वो बिल्कुल मुलायम होके पेट से बाहर निकल आते हैं और पेट हमारा हल्का हो जाता है। और साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बट कभी-कभी इसके देने से बहुत से लोगों में डायरिया की शिकायत हो जाती है, यानी कि उन्हें ज़्यादा लैट्रिन होने लगता है। इसलिए अगर मान लीजिए कि आपकी लैट्रिन कड़ी हो रही है तभी इसका इस्तेमाल करें। अगर मान लीजिए कि आपको पाँच छः बार लैट्रिन हो रहा है, उन कंडीशन में इसका यूज़ ना करें, नहीं तो आपकी ये लैट्रिन को और बढ़ा देगा। या जिन लोगों को Lactulose Solution इंग्रेडिएंट्स से अगर एलर्जी है तो वो लोग भी इस सोल्यूशन यानी कि सिरप का यूज़ ना करें। तो ये था Lactunet Solution के बारे में सब कुछ। आशा करते हैं कि आपका ये वीडियो, आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।